हालो मैं वेलकम टू देशी बटाका मैं हूँ अरादनाब के साथ दोस्तो बॉलिवुट के अंदर नेपोटिजम नया नहीं है ये सालों पुराना है और इसका शिकार सिधार शुकला भी हुए जी हाँ सिधार शुकला ने बेशक नेपोटिजम के सवाल को अपने इंटरव्यू में घुमा दिया हूँ लेकिन ये खबर अपूरी तरह से कन्फर्म है कि सिधार शुकला ने धर्मा प्रोडक्शन के साथ तीन फिल्मों की डील साइन की थी लेकिन उनको तीन फिल्में नहीं मिल पाई और मैं इतनी शोटी से कैसे कह रही हूँ ये बात क्यूंकि खुद सिधार शुकला ने कपिल शर्मा के शो में इस बात का कुलासा कर रहा था जब उनसे एक ओडियन्स में बैठे हुए डीजे ने पूछा कि आपकी तीन फिल्में हमको देखने को मिलने वाली है वो कौन कौन सी है और कब आएंगे तो सिधार ने जवाब दिया था कि अभी एक आने वाली है तो आप वो देखिए जब बाकी दो आएंगी तो मैं आप कि पूरे एपिसोड को शेयर करा है जिसमें सधार शुकला आये थे जब उनकी मूवी आने वारी थी और ये एक बहुत बड़ी बात है कि टीवी इंडस्ट्री के कलाकारों को बॉलिवुड में जगे बनाने के लिए बहुत मशक्कत करनी परती है और जगे बनाने के बाद आपको प्रूफ करने के बाद भी वो टिके रहे ये जरूरी नहीं है और हम सभी जानते हैं कि सुशान सिंग राजपूर जैसे सितारों के साथ क्या हुआ कमेंट्स में आप अपनी राया में जरूर लिखकर बताएगा और प्लीज जो डिस्क्रिप्शन में मैंने कलर्स का रिंक डाला है जरूर देखिएगा गुडबाई गाईज